नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखर्णा उम्योपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे ड्राइ आइस के विशे में ड्राइ आइस जो की एक बड़ी समस्या होती उन लों के लिए जिसके लिए समस्या है क्योंकि आखें सूख जाती हैं, आप तमाम आईड्रॉप डालते रहते हैं, लेकिन आप लाब नहीं पाते हैं हम आपको बताएंगे होमियोपेथी में ड्राइ आइस को ठीक करने की दसकारगर होमियोपेथी दवाएं उससे पहले साथियों जान लेते हैं कि ड्राइ आइस होती क्या है ड्राइ आइस आपकी वो आखों की वो कंडिशन होती है, जबकि आपकी आखें adequate tears नहीं produce कर पाती है जब आपकी आखें कम tears अपने से produce करती हैं, तो आपकी आखें सूख जाती हैं आखों में कड़क पर महसूस होने लगता है, विजन बलरी हो जाता है, तकलीफ होने लगती है फिर आखों से पानी आने लगता है क्योंकि टिर्स प्रॉपर नहीं आ रहे होते हैं जो कि complex protein का mixture होते हैं और आप परिशान होते हैं तो dry eyes एक समस्या है जो कि होमियोपथि से ठीक हो सकती है हम आपको इसकी कारगर होमियोपथिक दमाएं बताएंगे सबसे पहले साथियों डिसकस कर लेते हैं इक dry eyes के symptoms क्या होते हैं dry eyes के symptoms आपकी आखों में जो कड़क पन होता है, सबसे बड़ा symptom वही होता है जबकि आपकी आखे सुखने लगती है, उनमें कड़क पन आने लगता है, आखों में गड़न होने लगती है, रेत ऐसा मैसूस होने लगता है आपकी आखों में blurry vision होने लगता है, आपकी आखों से पानी आने लगता है, आपकी आखों में चमक आने लगती है एक reflection आने लगता है रात में आप drive नहीं कर पाते होता ज़्यादा आपको बार बार आके muscle नहीं पड़ती है वहाँ इस्थिती आपको होती है तो वहाँ सब symptom होते हैं आपके dry eyes के अगर आपके dry eyes है तो आप एक बार कुसलची किस्तक को आइस प्रिस लिष्ट को भी जरूर दिखा लें क्योंकि उसके तमाम कारण हो सकते हैं साथियों अब हम लोग चर्चा कर लेते हैं dry eyes के causes पर dry eyes होती ही क्यों है उससे पहले जान लेते हैं कि dry eyes को जो सबसे बड़ा component होता है토 है Wyatt यह क्या होते है हमारे जो होते हैं यह Fati acids Again oils और water का mixture होते हैं यह complex mixture होता है हमारे fatty acids का water का और आएल्स का हमारा कम हो जाता है तभी dry eyes होती है इसके तमाम कारण हो सकते हैं जैसे कि एक कारण हो सकता है इसका Shogren's Syndrome यानि Shogren's Syndrome में आपका Tear Secretion खतम हो जाता है Hypotharotism में आपको Dry Eyes हो सकती है Rheumatoid Arthritis में आपको Dry Eyes हो सकती है तमाम Radiations अगर आप उनसे उसकी आपकी Therapy हुई है तो आपके Dry Eyes हो सकती है इसक्लेरे डर्मा से आपके dry eyes हो सकती है लेजर सर्जडी अगर आप कराते हैं तो उससे भी dry eyes होती है हलागि वो temporary होती है तो यहार तमाम कारण हैं जिनसे आपके dry eyes हो सकती है dry eyes हैं तो इसको दूर करने की दवाएं भी हैं हम आपको बताएंगे होमियोपैथी में ड्राय आइस को दूर करने की दसकारगर होमियोपैथिक दवाएं लेकिन उससे पहले हम आपसे विंती करेंगे कि कोई भी ऐसी समस्या यदि आपके सामने है ड्राय आइस की या मेडिकल हेल्थ कंडिशन कोई भी तो आप कुसल चिकिस्तक को अवस्थ दिखाएं चिकिस्तक से प्रिस्काइब करें बिना जो एडुकेटली आपके लिए है वहाँ ऐसे दवा ना लें क्योंकि दवा आपको नुकसान भी कर सकती है चलते हैं सातियों ड्राय आइस को ठीक करने के होमियोपेथिक ये दसकारगर होमियोपेथिक दभाओं के सफर पर जो आपको ठीक कर देंगी एक स्थिती आती है सातियों कि आपके आँखों में लाली बहुत आगई आपकी आखें ड्राइ हैं, आखें सूख रही हैं और उनमें लाली बहुत है तो अगर आपकी आखों में ड्राइ आखों में, सूखी आखों में, जिसे कहते हैं आशू सूख गए हैं ड्राइ आखों में आपके लाली बहुत है तो उसको दूर करने की होमियोपैथी में उस सिंटम के कारण आपको ड्राइ आइस को ठीक करने की होमियोपैथी में दवा एकोनाइट है आप एकोनाइट ने प्लस 30 पावर में 2-2 पून दिन में 3 बार यदी ले लेते हैं 3-4 बार तो आप एक हफ्ते में देखेंगे कि आपके आखों की लाली भी चली गई और आपकी ड्राइ आइस भी थोड़ा सा मॉइस्ट होना शुरू हो गई तो आप dry eyes जिसमें कि आपके आखे में लाली हो उस इस्थिती में आप एक उनाइट की मदर लेके अपने को ठीक कर सकते है एक और इस्थिती आती है साथियों कि आपको राद भर नीन नहीं आ रही है और आपके कब्जियत रहती है और आपकी आखें बिलकुत सूख गई है, dry eyes हो गई है तो अगर ये नीन्द ना आने वाली इस्थिती आप में हो इन्सोम्निया हो और आपके कब्जियत रहती हो और आपके dry eyes हो गई है तो तीनों condition को एक दवा ठीक कर देगी और वहाँ दवा है opium आप opium 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आपने dry eyes को condition को ठीक करने के लिए उस इस्थिती में कि जब आपको नीन्द ना आती हो और कब्जियत रहती हो एक इस्थिती सातियों और आती है जब आपके dry eyes होती है और आपको भारी constipation होता है और आपकी पूरी skin dry और खारिश ऐसी हो जाती है उस इस्थिती की भी homeopathy में दूर करने की बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है alumina alumina 30 power में दो दो बून दिन में तीन बार उस इस्थिती में ले सकते हैं कि जब आपके चेरे पे बहुत खारिश हो रही हो उस इस्थिती को ठीक करने की homeopathy में निश्ची तरूप से alumina है आप alumina 30 दो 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 बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आपकी dry eyes की condition इस दवा से बिल्कुल ठीक हो जाएगी फिर एक इस्थिती आती है साथियों कि आपके दर्द आखों में बहुत रहर ड्राई eyes है यानि आपकी painful dry eyes है आपके दर्द भी हो रहा है आखों में और आपको eyes भी dry है तो अगर यहाँ condition आपके है तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है बलेडोना अब बलेडोना 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं dry eyes के विशे में जब आपके आखों में पेन हो रहा हो और वहाँ आपके सर तक जा रहा हो और यह को तीर के माफिक जा रहा हो तो उस इस्तिती में बलेडोना बहुत अच्छी दवा है यहाँ जब सर में धड़कन थ्रॉबिंग भी महसूस हो रही हो एक blood flow rush हो के आओ उस इस्तिती की दवा है आपको यहाँ ठीक कर देगी यहाँ इसकी तकलीफें रात में जादा बढ़ती है रात में आपको तकलीफें जादा मैसूस होती है फिर एक condition आती है साथी हो कि आपके skin में एक्जेमा काफी हो allergy काफी हो और पुरे शरीर में रात पर खुझली मचती हो और उससे आपको तकलीफ होती हो और आँख में भी आपको बहुत जादा इचिंग होती हो तो अगर यहाँ condition आप में है जो कि एक्जेमा से सीधे associated है और आपके dry eyes हैं तो उससे इस्थिग को दूर करने की होमयोपेदी में बहुत कारगर दबाब miserium है आप miserium 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले लें तो आपका जो चिपचिपा पानी के एग्रावेशन वाला इंग्जिमा है dry eyes के साथ तो वो दोनों चीजें miserium 30 से ठीक हो जाएंगी और आप dry eyes की समस्या से निपढ़ सकेंगे फिर एक इस्तिती आती हैं कि आपकी eyes dry है उनमें जलन हो रही है और उनमें खुझली हो रही है तो अगर यहाँ इस्तिती आप अपने dry eyes की condition में देखते हैं कि आपको जलन और खुझली हो रही है और आपकी आखें बिल्कुल dry हो गई है तो उसको दूर करने की homeopathy में बहुत कारगर दबा है Sulfur आप Sulfur 1 E.M. की तीन खुराग 55 मिट के फासले पर weekly ले लें आप देखेंगे कि आपकी आखों की खुझली भी कम हो गई आपकी dry eyes भी खतम हो गई और आपके eyes को जो blurry vision है blurry vision आपकी eyes में हो रहा है dry eyes में वहाँ भी दूर हो गया Sulfur blurry vision को दूर करने में भी बहुत सायब होती है फिर एक स्थिती आती है साथियों dry eyes की जब dry eyes में आप क्रमिक क्रतिम light जो artificial light होती है शायद रात में driving के time की light होती है वहाँ आपकी आख में बहुत चमक मारती है या कोई भी जो lights लगी होती है जो man made ये बिजली के बलग और ये सब होते है यहाँ के आखों में बहुत चमक मांगते है तो अगर dry aesthetic की condition में यहाँ light से आपको artificial light से दिक्कत होती हो चमक होती हो बहुत जादा उसको दीद करने की homeopathy में बहुत कारगरदवा आर्सनी के album है आप आर्सनी के album 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते है इससे आपका dry eyes भी खतम हो जाएगा और रात में होने वाली जो यह flash वाली light से कार की light से स्कूटर की light से टेंपो की light से इससे जो आपके चमक होती street light से वहाँ भी खतम हो जाएगी उसके बाद साथियों एक city आती है आपके dry eyes की जब आप पढ़ते हैं तो आपको बहुत तकलीफ हो जाती है आप पढ़ नहीं पाते हैं आपके आखों में जलन होने लगती है आपके सर में दर्द होने लगता है तो अगर यहाँ city आप में होती है dry eyes में कि पढ़ते टाइम आपको दिक्कत होती है पढ़ लिखने में आपको दिक्कत है तो जो जो पढ़ने के कारणी strain के वर्द करने के समय पे आपका सर में दर्द और आखों में दर्द है वहाँ चला जाएगा और आपकी dry eyes की condition में ठीक होने लगेगी नेट्रम्यूर के patient की peculiar बात होती है कि उसको नमक खाना खाने में पसंद होता है थोड़ा सा नेट्रम्यूर का patient का इखहरा लंबा लंबी गर्दन वाला इस तरह का उसका physical constitution होता है और वहाँ उसको गर्मी बहुत लगती है और उसकी skin थोड़ी सी dry होती है उसमें cracks आने लगते हैं कभी-कभी यहाँ सब symptom नेट्रम्यूर के साथ चुड़े हुए है विरेट्रम एल्बम हो गई ब्राइनिया एल्बा हो गई ब्राइनिया एल्बा के विशह में मैं बता दूँ ब्राइनिया एल्बा भी dry eyes को खत्म करने की उस समस्या को खत्म करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है ब्राइनिया का symptom यह कहता है dryness of all mucous membrane जब आपकी eyes भी dry हो गई हो mouth भी dry हो गया lips भी dry हो गई हो आपका skin भी dry होने लगी हो जब पूरा skin dry होने लगे तो समझ दीजिए आपकी drug of the choice sulfur और ब्राइनिया है आप sulfur और ब्राइनिया यह दो दवाओं का गरुपियों कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जो है वहाँ dry eyes की समस्या खत्म हो गई यह कोई दवाइंती साथी हो dry eyes को ठीक करने के विशह में मैं फिर बता दूँ कोई भी दवा किसी कुसल चिक सक से प्रिस्काइब कराके ही लीजिएगा मेरा या कोई भी अन्य वीडियो देखकर यह दवा ना लीजिएगा यह केवल एक प्रयास ता यह बताने के लिए कि हुमियोपैटी में वास्तब में dry eyes को ठीक करने की दवा है यदि आप इसको तलीनता से कर लेंगे तो आप इस समस्या से निजात पा जाएंगे लेकिन दवा किसी कुसल चिक सथ से प्रिस्काइब करके ही लीजिएगा अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपने कुश्चिन को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाट्साप नंबर 94-15-786-380-9415-786-380 पर अपनी को वाट्साप कर सकते हैं आपको संतोस चनक जवाब दिने का पूरा प्रियास किया जाएगा अगर साथियों आपको हमारा यहा प्रियास होमियोपेथी को आपके करीब लाने का पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा अपने चैनल को सब्स्राइब करिएगा अपने चैनल को शेयर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्लिक करके सबसे पहले हमारे वीडियो पाते रहेगा आपका हमारा साथ देने के लिए साथ रहने के लिए बहुत बहुत आभार धरनेवाद अपने चैनल को शेंजिताद कािनल का साथ झाल झाल झाल